Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari भारत। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि सीटेट की। सीटेट का पेपर 21 जनवरी 2022 को हुआ था, जिसका फर्स्ट शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट के कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि मैथमेटिक्स के हैं, गणित के सवाल हैं दोस्तों, जो कि आपके पेपर में पूछे जाते हैं। उन सभी क्वेश्चंस को मैं आपके लिए लेकर आया हूं इस वीडियो के अंदर। दोस्तों, आप सभी को बता दें, अगर आप सीटेट की तैयारी कर रहे हैं, central teacher eligibility test CTET 2022-23 जो आपका दिसंबर में होने वाला है और 2023 में होने वाला है, अगर आप उसकी तैयारी कर रहे हैं और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब सबसे पहले कर लें। दोस्तों, यहाँ पर सीटेट की तैयारी कराई जाती है और सीटेट के लिए एक प्रतिबद्धता से आपकी तैयारी यहाँ पर कराई जाती है। क्लियर है? तो अगर आप भी टीचर बनना चाहते हैं और भविष्य के अध्यापक हैं, आप अपने आप में समझिए कि आप भविष्य के अध्यापक हैं, आप सीरियस कैंडिडेट बनिए और सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको क्वालिटी एजुकेशन मिलती है। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। पहला सवाल है हमारा, अवरोही क्रम में व्यवस्थित करने पर कौन सी संख्या तीसरे स्थान पर होगी? यानी कि आपको किस ऑर्डर में लिखना है, असेंडिंग ऑर्डर में प्रश्न पूछा गया है, असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है और थर्ड प्लेस पे यानी कि तीसरे स्थान पर जो आपका नंबर आएगा वो कौन सा होगा। देखिए नंबर क्या दे रखे हैं, nine point zero nine, nine point zero zero nine, nine point nine nine zero, nine point nine zero nine और नाइन पॉइंट जीरो नाइन नाइन। तो अगर आप इसे आरोही क्रम में लिखेंगे, किस में लिखेंगे, आरोही क्रम, आरोही क्रम में लिखेंगे यानी कि असेंडिंग ऑर्डर में लिखेंगे, असेंडिंग ऑर्डर। तो असेंडिंग ऑर्डर में अगर आप इसे लिखना चाहते हैं तो सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा, ये वाला। असेंडिंग ऑर्डर का मतलब सबसे छोटा यानी कि 9.009, फिर उससे बड़ा, अब 9.009 से बड़ा कौन सा होगा, देखिए 90 हो नहीं सकता, 099 हो नहीं सकता क्योंकि 09 पहले है, तो सेकंड प्लेस पे आ जाएगा आपका 9.09। अब थर्ड प्लेस पे कौन सा आएगा, ये आ नहीं सकता, ये आ नहीं सकता, इससे पहले ये आएगा, तो 9.099। इसके बाद कौन सा आएगा, देखिए 90 हो नहीं सकता, 909 है और ये 990 है, तो ये कौन सा आएगा, ये वाला आएगा 9.909 और इसके बाद आएगा लास्ट में 9.990। ये क्वेश्चन 99% कैंडिडेट पर मान लीजिए गलत होता है, 99% कैंडिडेट इस क्वेश्चन को गलत कर देते हैं। आसान सवाल है लेकिन वहां पर जब कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखता है तो ये गलत हो जाता है, तो आप इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। तो ये फर्स्ट प्लेस पे हो गया, ये सेकंड प्लेस पे हो गया और ये हो गया आपका थर्ड प्लेस पे। तो थर्ड प्लेस वाला नंबर क्या निकल कर आया साथियों? थर्ड प्लेस वाला आया निकल कर 9.099। तो आप ऑप्शन में देखोगे 9.990 नहीं होगा, 9.909 नहीं होगा, 9.090 नहीं होगा, nine point nine, nine point zero nine nine यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ये भी 21 जनवरी 2022 को पूछा गया था। सवाल है दोस्तों, एक 270 सेंटीमीटर लंबी तार को आयत का रूप दिया गया है, यदि इस आयत की चौड़ाई 50 सेंटीमीटर है तो इसकी लंबाई क्या है? आप इस सवाल को करके दिखाइएगा। और आप इसका देखिए शॉर्टकट मेथड क्या है, इसका शॉर्टकट ही, इसका जो नॉर्मल मेथड है वही इसका शॉर्टकट मेथड है। तो ये एक लंबा तार है हमारे पास, क्या है, एक लंबा तार है, मान लीजिए ये इस तरीके से, क्लियर है, ये आपका लंबा तार रहा। इस वायर की जो लेंथ दे रखी है वो कितनी दे रखी है, 270 सेंटीमीटर दे रखी है। कितनी है, 270 सेंटीमीटर। हमने क्या किया, इस वायर को पकड़ा और इसको फोर एंड से वाइंड करते हुए हमने एक आयत बना दिया। मान लीजिए कोई आयत है, आप मान लीजिए, यानी कि ये क्या है, एक आयत बना दिया। क्लियर है फ्रेंड्स? अब बोल रहा है आयत का रूप दिया गया, यदि इस आयत की चौड़ाई 50 सेंटीमीटर है, यानी कि आपकी इसकी ब्रेड्थ जो होगी वो आपकी कितनी हो गई, 50 सेंटीमीटर हो गई। तो लेंथ पूछिए आपसे क्या होगी। एक बात बताइए, ये जो वायर है, ये जो वायर है इसकी टोटल लेंथ को ही तो हमने क्या बनाया था, इस रेक्टेंगल की पेरीमीटर बना दिया। क्लियर है कि नहीं भाई? हम बोल सकते हैं यहाँ length of wire, length of wire equal to perimeter of rectangle, बोल सकते हैं कि नहीं दोस्तों? पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल, जो वायर की लेंथ होगी वो रेक्टेंगल की पेरीमीटर के बराबर होगी। क्लियर है कि नहीं? अब वायर की लेंथ कितनी है, वायर की लेंथ है 270 सेंटीमीटर और पेरीमीटर क्या होती है रेक्टेंगल की, टू एल प्लस बी, यानी कि two length plus breadth. Clear है? तो 270 बराबर 2, लेंथ हमको निकालनी है, ब्रेड्थ कितनी है, 50 सेंटीमीटर दे रखी है, क्लियर है फ्रेंड्स? टू सेवेंटी टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एल प्लस दो का पचास से करेंगे तो सौ, तो टू एल बराबर कितना आएगा? दो सौ सत्तर माइनस का सौ। क्लियर है? तो ये बचेगा आपका सेवेंटी। तो एल की वैल्यू कितनी निकलेगी? सत्तर बटा दो, यानी कि कैंसिल आउट करेंगे तो ये पैंतीस सेंटीमीटर आपका निकल आएगा। क्लियर है? आपसे पूछी गया थी आयत की लंबाई क्या है। चलिए सॉरी माफ़ कीजिए, यहाँ पर ये बचेगा 170, तो 170 होगा तो ये इसका आधा कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा दो अट्ठे सोलह, बचे कितने? दस, दो पंजे दस, यानी कि पिचासी सेंटीमीटर, एट्टी फाइव सेंटीमीटर आपका इस सवाल का आंसर आ जाएगा। क्लियर है? तो यही आपका राइट आंसर होगा। तो ऑप्शन कौन सा है? ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा, एट्टी फाइव सेंटीमीटर। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब ये सवाल पूछा गया, बताइए, ये भी कोई पूछने का सवाल है, लेकिन है तो वो सीटेट सीबीएसई पूछ सकती है भाई, आपको प्राइमरी का टीचर बना रहे हैं। मान ज्ञात कीजिए, अब किसका? 14.5 multiply three plus 18 divided by three minus three multiply 12.5। तो आपने बोर्ड मास फॉर्मूला पढ़ा होगा, तो सबसे पहले क्या पढ़ा था? हम डिवाइड करते हैं, उसके बाद मल्टीप्लाई करते हैं, उसके बाद आप प्लस या माइनस में से कुछ भी कर सकते हैं। यही तो आपका पैटर्न रहता है। यानी कि आप जब भी बोर्ड मास का यूज करोगे तो आपको डिवीजन एल्गोरिथम, डिवीजन लगाना पड़ेगा, उसके बाद मल्टीप्लिकेशन लगाना पड़ेगा, उसके बाद प्लस माइनस में से कुछ भी लगा सकते हैं। तो हम यहाँ पर देखें, यहाँ डिवीजन का कोई रोल ही नहीं है, तो हम इसको नोट कर देंगे 14.5 मल्टीप्लाई बाई थ्री प्लस थ्री का डिवाइड एटीन में लगाएंगे तो तीन छिक्के अठारह, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, माइनस का थ्री मल्टीप्लाई ट्वेल्व पॉइंट फाइव। अब जहां जहां मल्टीप्लाई होगा वहां वहां मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि हमारा एक ऑपरेशन कंप्लीट हो गया डिवाइड वाला। अब दूसरा ऑपरेशन लगाएंगे मल्टीप्लिकेशन, तो चौदह पॉइंट तीन का, चौदह पॉइंट पाँच का फोर्टीन पॉइंट फाइव का थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन पॉइंट थ्री फोर जा ट्वेल्व और एक थर्टीन, थ्री वन जा थ्री और एक फोर हो जाएगा। क्लियर है? प्लस का सिक्स माइनस चौदह तिया बयालीस, आधे का भी साढ़े डेढ़ बन जाएगा तो यही बनेगा। बारह तिया छत्तीस, छत्तीस और डेढ़ कितना हो जाएगा? साढ़े सैंतीस।
आप डिवाइड मल्टीप्लाई करके लिख दीजिए, बारह तीन छत्तीस डेट सही है। तो यहाँ पर क्या होगा, प्लस प्लस वालों को ऐड कर दें या फिर इस वाले में से इस वाले को आप डायरेक्टली माइनस कर सकते हो। जब ये दो ऑपरेशन हो जाएं आपका मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन का, तो आप यहाँ आज़ाद हैं, कुछ भी कर सकते हो पहले। तो थर्टीन फोर्टी थ्री पॉइंट फाइव में से थर्टी सेवन पॉइंट फाइव माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, फोर्टी थ्री पॉइंट फाइव में से थर्टी सेवन पॉइंट फाइव माइनस करेंगे तो ये बचेगा जीरो। तेरह में से सात गया तो छः, और ये कितना बचेगा, बस इतना ही, तो यानी कि सिक्स बचेगा। प्लस का सिक्स ये आ गया, तो सिक्स और सिक्स दोनों को ऐड करेंगे तो ट्वेल्व बनेगा। तो आपका जो राइट आंसर निकल कर आएगा साथियों वो कितना आएगा, बारह आएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स, समझ में आया कि नहीं? बहुत आसान सवाल है, इस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। क्लियर है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लगाते हैं भाई। ये भी क्वेश्चन आपका इक्कीस जनवरी, इक्कीस जनवरी दो हज़ार बाईस आपके एग्जाम में पूछा गया था। क्लियर है? अब देखते हैं ये सवाल क्या है भाई। एक रेलगाड़ी विशाखापट्टनम से एक सितंबर 2019 को सुबह चार बज के अड़तालीस बजे प्रस्थान करती है और अपने गंतव्य स्थान तक दो सितंबर सत्रह बजकर सैंतीस मिनट बजे पहुंचती है। इस रेलगाड़ी की यात्रा का कुल समय ज्ञात कीजिए। देखिए रेलगाड़ी एक सितंबर को चलती है, आप इसको ऐसे थोड़ा सा ध्यान लगाइए, एक सितंबर फर्स्ट सितंबर 2019 को रेलगाड़ी चलती है और रेलगाड़ी का जो टाइम है चलने का वो है आपका चार बज के अड़तालीस मिनट, और वो भी टाइम कैसा है, सुबह का समय है। कौन सा है, सुबह का समय है। क्लियर है? अब ये बोल रहा है कि और अपने गंतव्य पर दो, दो सितंबर को पहुंचती है। कब पहुंचती है, दो सितंबर 2019 को पहुंचती है। यानी कि उसने कितना चला टोटल मिला के यहाँ 24 आवर तो आपको चलना ही पड़ेगा। चार बज के अड़तालीस पे और ये पहुंचती है पाँच बज के सत्रह सैंतीस का मतलब कितना हो गया, पाँच बजे का टाइम हो गया। तो 24 घंटे तो आपको यहाँ चलना ही होगा पूरा 24 आवर। फिर ये आपका वही टाइम निकल कर आएगा चार बज के अड़तालीस मिनट का। क्या आएगा, चार बज के अड़तालीस मिनट का, वही सुबह का टाइम आ गया। अब सत्रह पैंतीस दे रखा है, इसका मतलब ये शाम का समय दे रखा है, यानी कि अब यहाँ से आपको आगे बढ़ना होगा। अगर आप इसमें बारह ऐड कर दोगे तो ये हो जाएगा आपका सुबह के चार से हो जाएगा शाम के चार, कितना हो जाएगा, शाम के चार अड़तालीस का समय हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका बारह ऐड और हो गया समय।
क्लियर। अब यहाँ से आपको थोड़ा सा आगे बढ़ना है, एक घंटा और ऐड करेंगे, एक घंटे से काम चलेगा नहीं, बारह मिनट करने पर ये पचास पाँच बज जाएंगे और सैंतीस मिनट और एक्स्ट्रा लग रहे हैं, तो ये आपका हो गया बारह सैंतीस उनचास, यानी कि उनचास मिनट और आपको इसमें जोड़नी होंगी। तो आपका जो समय निकल कर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, सत्रह बजकर सैंतीस मिनट का समय आ जाएगा, यानी कि आपको उनचास मिनट और इसमें ऐड करनी होंगी। तो चौबीस और बारह ये कितना हुआ, ये हुए थर्टी सिक्स आवर, कितना हुआ छत्तीस घंटे, और आपको यहाँ उनचास मिनट का समय भी लगेगा। क्लियर है भाई? तो छत्तीस घंटे उनचास मिनट का समय आपको यहाँ पर लगेगा। क्लियर है फ्रेंड्स, समझ में आया कि नहीं? सभी को समझ में आ गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और क्वेश्चन है, मालिनी के पास केवल दो रुपये और पाँच रुपये के सिक्के हैं, यदि उसके पास सिक्कों की कुल संख्या छत्तीस और राशि एक सौ पाँच है। ये भी सवाल आपका इक्कीस जनवरी दो हज़ार बाईस को पूछा गया पेपर है, पेपर का क्वेश्चन है। तो ये भी सवाल आपका एग्जाम में पूछा गया था। तो इस टाइप के सवाल जब आते हैं तो आपको करने होते हैं। क्वेश्चन क्या था, मालिनी के पास केवल दो रुपये और पाँच रुपये के सिक्के हैं, यदि उसके पास सिक्कों की कुल संख्या छत्तीस है और राशि एक सौ पाँच है तो दो रुपये और पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो आप कैसे करेंगे, माना दो रुपये के सिक्कों की संख्या x है, पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या y है। दो रुपये के सिक्कों की संख्या x है और पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या y है। तो दो रुपये के कुल कितने रुपए बन गए, दो एक्स, भाई दो रुपये और सिक्के कितने हैं x, तो कुल मिला के कुल रुपया प्लस पाँच के कितने बन गए पाँच वाई, और आपको रुपए कितने दे रखे हैं एक सौ पाँच रुपये। और इक्वेशन नंबर फर्स्ट। दूसरा बोला है सिक्कों की कुल संख्या छत्तीस है, यानी कि दो रुपये के कुल सिक्के एक्स, पाँच रुपये के कुल सिक्के वाई, संख्या कितनी है छत्तीस। इक्वेशन नंबर सेकंड, इसमें आप दो का गुणा कर दीजिए तो ये बनेगा two x plus two y बराबर छत्तीस दूनी बहत्तर। तो यही तो आपकी इक्वेशन थी सेकंड वाली। आप इसके जस्ट नीचे इसको नोट कर दीजिए, two x minus five y equal to one zero five, यानी कि एक सौ पाँच इक्वेशन फर्स्ट। यहाँ लिखेंगे हम, क्या लिखेंगे यहाँ, सब्ट्रैक्टिंग, घटाने पर minus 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 cut, two two y में से फाइव वाई गया तो माइनस का थ्री वाई, बहत्तर एक सौ पाँच, तो ये बचेगा अट्ठाईस और पाँच तैंतीस, यानी कि माइनस का थर्टी थ्री, माइनस से माइनस प्लस तीन से तैंतीस को काटेंगे ग्यारह बार, यानी कि बाई की वैल्यू जो निकल के आई ग्यारह निकल के आई, यानी कि पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या निकल आई, पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या, सिक्कों की संख्या। दो रुपये के सिक्कों की संख्या निकालते हैं, दो रुपये के सिक्कों की संख्या। आप इक्वेशन फर्स्ट में वैल्यू पुट कर दीजिए, यानी कि x प्लस वाई बराबर बहत्तर दे रखा है छत्तीस छत्तीस, तो x प्लस वाई की वैल्यू ग्यारह बराबर छत्तीस, तो x बराबर छत्तीस माइनस ग्यारह, तो x की वैल्यू निकल आएगी यहाँ से पच्चीस। तो सेकंड वाला आंसर ये हो गया, एक आंसर तो ये बन गया और एक आंसर ये बन गया। तो ये था आज का पूरा पैटर्न। और इसमें अगर हम आंसर की बात करें तो 25 और 11 आएगा, यानी कि 25 और 11 आपका ऑप्शन नंबर सी में आपका राइट आंसर हो जाएगा। दो रुपये के सिक्के कितने होंगे 25 और पाँच रुपये के सिक्के कितने होंगे 11। तो ये था आज का अपना पूरा पैटर्न। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर पर आधारित है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भूलना ही नहीं है, और इस वीडियो को शेयर करना भी बिल्कुल ना भूलें। ठीक है, बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपकी तैयारी के ऊपर डिपेंड करता है। आप चाहो तो करिएगा, न चाहो तो मत करिएगा, कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन क्लासेस आप टाइम से ज़रूर लेते रहिएगा, ये आपके लिए बेहतर रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video.